बच्चों मैनने पिछली काछ्षा में आपको दान चेप्टर यहां तक पढ़ाया था कि मुझे सभी वस्त में उपहाग के सोरुप प्रदान होई हैं गया है आज बच्चों हम आपको इसके आगे का पढ़ाने चल रहे हैं ध्यान से देखीगा, फिर देखा उस पुल के उपर, बहु संख्यक बैठे हैं बानल, एक और पंथ के कृष्णकाई, कंकाल शेशिनल मृत्तु प्राय, बैठा से सरीर देने दुर्वल भी चाको उठीद ले स्टीन इस चल, अति छीन कंट है, तीर रस्वांस, जीता जो जीवन से उदास, दोता जो वह कौन सा शाप, भोगता कठिंट कौन सा पाप बच्चों, सबसे पहले आप संदर्व लिखोगे, इसका संदर्व पहले की तरह है, जैसा कि मैंने आपको पिछली कक्षा में बताया है, पूरे का संदर्व एक ही रहता है, ये बार बार हम आपको बता रहे हैं, पंथ मतलब रास्ता, क्रिष्ण काय मतलब काय मतलब शरीर, क्रिष्ण मतलब सामला, कंकाल मतलब हड्डियों का धाचा मात्र, नर मतलब मनुष्य, दैन्य मतलब दीन्ता, छीर मतलब कमजोर, कंट मतलब गला, तीर मतलब लंबी-लंबी, स्वास मतलब सासें, पिर बच्चों, आप प्रसंग लिखते हो, तो इसका प्रसंग है, दान करने वाले व्यक्तियों की कथा का वर्णन किया गया है, निराला जी कहते हैं, मैं सुबह घूमनी के लिए निकला, और लोट कर आकर उस पुल के उपर खड़ा हो गया, मैंने देखा कि बहुत संख्या में बंदर एक जगह एकत्र हो गए हैं, और दूसरी तरफ रास्ते का विखावी बैठा हुआ था, वह मनुष्य क्या था, हड्डियों का धाचा मात्र था, उसको देखकर ऐसा लग रहा था, जैसे उसने दीमता और दुर्बंता को धारण करके यहां पर आकर बैठ गया हो, उसकी मित्व निकट आ गई थी, वह आने जाने वाले व्यक्तियों को देखता था, तो विच्छा के लिए उसकी जड़वूत आखें उपर की और उठ जाती थी, उसकी गर्दन किसकी? रास्ते के विखावी की, अत्धिक कमजोर थी, वह लंबी-लंबी सांसे ले रहा था, वह जीवन क्या जी रहा था, मानों जीवन से उदास होकर जी रहा था, वह कौन से शाप को धो रहा था, और कौन से कढ़िप पाप को धो रहा था, रास्ती में आने वाले सभी व्यक्तियों के पास ये प्रश्म उठता था, लेकिन किसी के पास इसका उठत नहीं था, कोई दया करता था, तो उसे एक पैसा दान में देता था, अब अज्चों कावगत विशेष्टा लिखोगे, कावगत विशेष्टा में पहला पॉइंट लिखोगे, पहले पॉइंट विखोगे, मानों की दयालुका, उसके धार्मिक सोरूप, एवं समाज की विशंगतियों का हिद्रग्राही चित्रण किया गया है, रस, करुण रस है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि लोग दुखी है, विखारी अत्तिधिक कस्ट भी है, प्रश्ण माचक भी है बच्चों, प्रश्ण माचक अलंकाग है, क्योंकि प्रश्ण किया गया है, कौन से कठिन पाप को भोग रहा है, अनुप्रास अलंकाग है, उत्प्रेच्छा अलंकाग है, मालू, सचरीर देम्य दुर्बल वा दिंता को धारण करके आकर बैठ गया हो, चंद माधूर ये गुण है, भासा परिस्क्रित खड़ी बोली है, बच्चों जब जीवन से निराश हो गया थे, उस बिखारी को देखकर, तक उन्हें नीचे की ओर देखा, और उन्हें आशा का संचार हुआ, उसका बढ़न करते हुए, आगे कभी क्या कहते हैं, देखिए, मैंने जुक नीचे की को देखा, तो जल की आशा की रेखा, बिप्रवर इसनान कर चढ़ा सलील, शीवपर दुर्वादल तंडूल तिम, लेकर जोली आए उपर, देख कर चले तत पर वानर, बच्चों जैसा की बार बार बताने हैं, कि सबसे पहले आपको संदर्व लिखना होता है, संदर्व आपका पहले वाला ही रहता है, प्रसंद इसमें, आपका पीछे से ही निकल रहा है प्रसंद, पीछे प्रेजन था कि दान करने वाले व्यक्ति का वर्णन किया गया है, इसमें कभिने दान करने वाले व्यक्ति पर व्यंग करते हुए कहा है, क्या कहा है? देखिए, विप्रवर्द दो शब्द है, विप्र मतलब रामवर्ड, वर्ण मतलब स्ट्रेस्ट, सलील मतलब जल्द, दूर्वादल मतलब दूप, तंडुल मतलब चावल, कर कहते हैं, मैंने जुखकर नीचे की ओर देखा, तो मैं जो भिखाली को देखकर जीवन से निराश हो गया था, तो मुझे जीवन से आर्शा की एक रेखा दिखाई दी, जो मेरा जीवन अंधकार में था, उसमें प्रकार्श दिखाई दिया, मैंने क्या देखा, एक ब्रामभर इस नान करके, शिवजी पर दूप, तंडुल, जल, चावल, तिल चड़ा कर, अपनी जोली को समाले हुए उपर चले आ रहे थे, उनकी जोली को देखका, बड़ी मुस्तेदी से, बड़ी प्रसनता से, बंदर उधर चले आ रहे थे, दुजी राम भक्त भक्त की आस, बड़ते शिव को बरहो मास, कर रामायन का पारायन जबते हैं श्री मन्ना राया, दुख पाते जब होते अनात, कहते कपियों के जोड़ हाथ, मेरे दीज मतलब बच्चो ब्रामभर, मास मतलब महीना, पारायन मतलब पाठ करना, वे प्रामभर, राम जी के भक्त हैं, और भक्ती की आशा में बरहो महीना, शिव जी को भजते हैं, रामायन का पार्ट करते हैं, और श्री मन्ना रायन का जब करते हैं, हैं, जब वे दुखी होते हैं, अपने आपको अनाथ महसूस करते हैं, अनाथ हो लग जिसका कोई ना हूँ, तो वे कभी यो मतलब बंदर, तो वे अपनी रक्षा के लिए बंदरों के हांथ जोड़ते, अब आगे देखिए कभी क्या कहते हैं उनके बारे में, मेरे पडोस के वे सज्जन्ज, करते प्रतिदिन सरितामंजन, जोड़ी से पुए निकाल लिए, बढ़ते कपियों के हांथ दिये, देखा भी नहीं उधर फिरकर, जिस ओर राव वह बिक्षुईतर, चिलाया किया दूरदान, बोला मैं धन्य स्ट्रेस्ट मानाँ, आगे कभी कहते हैं, सरितामंजन मतलब नदी, कपियों मतलब गंदर, विक्षु मतलब विखारी, इतर मतलब दूसरी तरफ, वे मेरे पडोस के ही सज्जन्ज हैं, मैं यह घनिभात पहचानता हूँ, यह मेरे पडोस में ही रहते हैं, वे प्रत दिन अर्था प्रोज, यहां इस नान करने के लिए आते हैं, उन्होंने जोली से पुवे निकाले, पुवे मतलब मीठा पूड़ी जो मोटा मोटा बनता है, उन्होंने जोली से चिनी डालके, जोली से पुवे निकाल लिए, और बंदरों के हाथ में दिये, और दूसरी तरफ जिधर विखारी बैठा था, उन्होंने देखा भी नहीं, जब उसने चिल लाया, तो उन्होंने दानों कहकर जिचकार दिया, इस प्रगाल मानों की उपेच्छा को देखते हुए, और उसकी दानशीलता को देखते हुए, मेरे मुँसे अनायास ही निकल आया, कि है मनुशे, तुम ना स्ट्रेस्ट हो, और ना धन्य हो, क्योंकि तुम मनुष्य होते हुए, मनुष्य की परेशानी को नहीं समझते हो, इसलिए तुम ना तो स्ट्रेस्ट हो और ना ही धन्य हो. बच्चों, अब आप कार्वद विशेष्ता में निखोगे, पहले पॉइंट में समाज का जिस प्रकार का दिखाई दे रहा है, उसका कभी ने मरमिस्परशी वर्लन किया है. और मा दूस्य पॉइंट में मानो प्रेम को अभिव्यक्त किया गया है, प्रकट किया गया है. रस करुण रस है, भाषा परिमान जित खड़ी बोली है, छंद कभित है, क्योंकि सब कभिता की तरह कहा गया है? और उत्रप्रेक्षा अलंकार है, आप जानते हैं, जहां पर मन मानो जनु जानो आता है, वहां पर उत्रप्रेक्षा होता है, अनुप्रारस अलंकार है.